हेलो एवरीवन, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस, इस वीडियो पे मैं आपको Formal Charge के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आप कोई भी molecule का Formal Charge निकल सकते हो। तो चलिए दोस्तों, कैसे करना है प्लीज़ वीडियो को आप ध्यान से एंड तक देखना। और इसके, इसको समझने के लिए दोस्तों आपको दो टॉपिक आना चाहिए कि number of bonds between molecule and valence electron कितना होता है कोई भी एलिमेंट का। तो वो जानने के लिए पिछले दो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वो दो वीडियो आपको देख लेना है। उसके बाद दोस्तों इसको आप देखोगे तो आपको ईजीली ये समझ में आएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ Formal Charge का। देखिए दोस्तों, ये इजी ट्रिक है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितना होना चाहिए माइनस वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितना होना है। तो दोस्तों जितना होना है मतलब जितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। तो दोस्तों ये समझने के लिए मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ एग्जाम्पल लेके, तो आपको अच्छा समझ में आएगा। आपको ये नोट कर लेना है, उसके बाद आप इस एग्जाम्पल को देखिए। जैसे कि मैं इधर एक एग्जाम्पल ले लिया ओ थ्री। तो अब दोस्तों ओ थ्री का स्ट्रक्चर क्या होगा, इसके बीच कितना Bond होगा, तो वो जानने के लिए आपको पिछले वीडियो देखना ही जरूर पड़ेगा, ज़रूर एकदम। तो देखिए ओ थ्री के बीच दोस्तों कितना Bond होता है, तीन, ठीक है। तो हम चलिए दोस्तों ओ थ्री का स्ट्रक्चर इधर कर लेते हैं। थ्री का स्ट्रक्चर दोस्तों ऐसे होगा, ठीक है। तो अब ये हो गया। अब दोस्तों देखिए ये जो हमने Bond बनाया है, तो Bond में दोस्तों कितने इलेक्ट्रॉन, मतलब लुईस स्ट्रक्चर हमको इसका कर लेना है। तो देखिए Bond में दोस्तों दो इलेक्ट्रॉन होता है, तो आपको एक एक करके ऐसे करके आपको ये नोट कर लेना है, हाईलाइट कर लेना है। अब दोस्तों Bond का इलेक्ट्रॉन हाईलाइट कर लेने के बाद आपको लोन पेयर ड्रॉ कर लेना है। तो ये हो गया इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर। और उसके बाद आप ऑक्सीजन को मार्किंग कर लेना है, क्योंकि दोस्तों Formal Charge जब आपको क्वेश्चन में पूछेगा तो वो कौन सा एलिमेंट का है वो आपको पूछेगा, ठीक है। तो चलिए formal charge on number one oxygen पे कितना होगा दोस्तों देखिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितना होना चाहिए। तो आपको ये जो दोस्तों बीच का Bond है ना, दो ऑक्सीजन के बीच का जो Bond है, उस Bond को मिडिल से ब्रेक कर देना है। तो चलिए मैं पेन से ब्रेक करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब ऐसे दोस्तों Bond को ब्रेक कर लेना है। उसके बाद देखिए इस ऑक्सीजन के ऊपर कितना है, छः इलेक्ट्रॉन है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितना होना चाहिए, तो ऑक्सीजन के ऊपर कितना, ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, छः, और इसका ऊपर होना भी चाहिए छः, तो हो गया जीरो। तो दोस्तों ऐसे करके आपको करना है, ठीक है। तो अब चलिए दोस्तों देखिए दो नंबर पे कितना होगा। तो दो नंबर पे देखिए वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होना चाहिए ऑक्सीजन पे, छः, दो, और इधर Bond में दो और इधर एक, तो हो गया पाँच। तो सिक्स माइनस फाइव मतलब दोस्तों प्लस वन, ठीक है। तो इसके ऊपर Formal Charge आ गया प्लस वन। अब तीन नंबर ऑक्सीजन के ऊपर कितना होगा, देखिए कितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन होना चाहिए दोस्तों ऑक्सीजन का छः। दोस्तों वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन का छः, ये आपको कैसे पता चलेगा, जब आप पिछले वीडियो में जो आपको बताया कि वो वीडियो आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। तो देखिए तीन नंबर के ऊपर आ गया माइनस वन। तो अब इसको कैसे ड्रॉ करना है देखिए।
देखिए इसके ऊपर जीरो है और इसके ऊपर है दोस्तों प्लस वन और इसके ऊपर है माइनस वन, तो ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। तो ऐसे आप कर सकते हो किसी भी molecule का, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एंड इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। अगले वीडियो पे फिर से मुलाकात होंगे। अल्लाह हाफिज़।